हेलो एवरीवन, मैं नमित आप सबका वेलकम करती हूँ कॉमर्स Hurricanes पर। बच्चों, आज जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है methods या techniques of job analysis. ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। उससे पहले आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जैसा कि मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ कि job analysis एक या दो दिन का काम नहीं होता, इसमें बहुत सी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करनी पड़ती हैं, बहुत टाइम लगता है, ठीक है। तो इसीलिए हम डिफरेंट डिफरेंट methods के थ्रू job analysis करते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं। हर सिचुए एक मेथड सभी सिचुएशंस में अप्लाई नहीं हो सकता, हम सिचुएशन के अकॉर्डिंग मेथड को यूज़ करते हैं। तो कौन से हमारे पास methods हैं, इनमें फर्स्ट आता है ऑब्जर्वेशन मेथड। ये सबसे ज़्यादा रिलायबल माना जाता है और सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल मेथड है। इसमें हम क्या करते हैं कि जो job analysis करने वाला पर्सन है वो एम्प्लॉय को बहुत बारीकी से ऑब्जर्व करता है कि वो क्या काम कर रहा है, कैसे कर रहा है, और काम करते समय उसे कौन सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, कितने टाइम में वो अपनी जॉब परफॉर्म कर पा रहा है। और मज़े की बात यह है कि ये सारी ऑब्जर्वेशन एम्प्लॉय को बिना बताए की जा रही है। एम्प्लॉय को पता भी नहीं है कि कोई उसे देख रहा है और उसे जज कर रहा है, इसीलिए वो अपना नेचुरल बिहेवियर शो करता है, वो किसी भी तरह की आर्टिफिशियलिटी नहीं दिखाता। तो इसीलिए ये सबसे ज़्यादा रिलायबल माना जाता है। बट यहाँ एक लिमिटेशन है कि जो पर्सन काम कर रहा है, अगर वो फिजिकल एक्टिविटी कर रहा है तो उसे ऑब्जर्व करना तो बहुत ईजी है, लेकिन अगर वो मेंटल एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है तो ऑब्जर्व करना मुश्किल हो जाता है कि उसके माइंड में कितना प्रेशर है, कितनी थिंकिंग चल रही है, ये सारी चीज़ें आप ऑब्जर्व नहीं कर सकते। तो इसीलिए ये मेथड जो है ये फिजिकल एक्टिविटीज़ के टाइम यूज़ किया जाता है और मेंटल एक्टिविटीज़ के टाइम इंटरव्यू मेथड यूज़ किया जाता है। इंटरव्यू मेथड में क्या होता है कि एक एम्प्लॉय और जॉब एनालिसिस्ट दोनों आमने सामने बैठते हैं। जॉब एनालाइज करने वाले पर्सन के पास सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं जो पहले से ही सोचे हुए होते हैं, और उन क्वेश्चंस को वो एम्प्लॉय से पूछता है और एम्प्लॉय उसके आंसर्स देता है। यहाँ पर एक प्रॉब्लम आती है कि कई बार एम्प्लॉय सही आंसर्स को छुपा लेता है, वो सोच समझ के क्वेश्चंस के आंसर्स देता है जिससे एक्चुअल रिजल्ट नहीं आ पाता। और कई बार इंटरव्यू लेने वाला पर्सन भी बायस्ड हो जाता है, सामने वाले ने आंसर कुछ और दिया लेकिन वो उस आंसर को अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ के एनालाइज कर लेता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चनेयर मेथड। क्वेश्चनेयर मेथड में हम क्या करते हैं कि एक सेट ऑफ क्वेश्चंस की लिस्ट होती है हमारे पास, हम वो लिस्ट एम्प्लॉयज़ के पास भेजते हैं, एम्प्लॉयज़ क्वेश्चंस को रीड करते हैं और अपने अपने अकॉर्डिंग आंसर्स फिल करते हैं।
जैसे कि अगर पूछा जाता है कि आप एट आवर्स वर्किंग कर रहे हैं तो क्या आप इससे सेटिस्फाइड हैं, आपको जॉब परफॉर्म करने के लिए ये टाइम कम तो नहीं रहता, ठीक है, या फिर क्या ये टाइम सफिशिएंट है, मतलब इस तरह से कुछ क्वेश्चंस बनाए जाते हैं और फिर एम्प्लॉयज़ उसके आंसर्स देते हैं, ठीक है। और उन आंसर्स के बेसिस पर डेटा एनालाइज किया जाता है कि एम्प्लॉयज़ क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, क्या उनकी ड्यूटीज़ हो सकती हैं, क्या उनकी अथॉरिटीज़ हैं, क्या उन्हें प्रॉब्लम्स फेस हो रही है। मगर यहाँ भी एक प्रॉब्लम है, एक लिमिटेशन है कि एम्प्लॉयज़ क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते ही नहीं हैं, क्योंकि उनके पास टाइम की कमी होती है, तो वो बस ऐसे ही आंखें बंद करके बस टिक टिक मारते चले जाते हैं, ठीक है, या फिर ऐसे ही रैंडमली कोई भी आंसर लिख देते हैं, वो इस चीज़ को ज़्यादा सीरियस नहीं लेते, इसीलिए क्वेश्चनर मेथड इतना पॉपुलर नहीं है। नेक्स्ट आता है चेकलिस्ट मेथड। चेकलिस्ट मेथड में क्या होता है कि एक क्वेश्चन होगा, उसके नीचे दो ऑप्शंस होंगे, येस और नो, और एम्प्लॉय को उस क्वेश्चन का आंसर देना है, या तो येस या तो नो। इसके अलावा उससे कोई एक्सप्लेनेशन नहीं मांगी जाती। चेकलिस्ट मेथड थोड़ा सा नैरो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, और ये इतना ज़्यादा पॉपुलर भी नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पर एम्प्लॉय से सिर्फ येस और नो पूछ रहे हैं, किसी प्रॉब्लम के सोल्यूशंस नहीं मांग रहे, ठीक है। जैसे कि अगर क्वेश्चन में बोला जाता है कि आप जो जॉब कर रहे हैं वो मशीन्स के थ्रू अगर की जाए तो बेटर रिजल्ट आएंगे, येस या नो। अगर एम्प्लॉय ने नो पे टिक कर दिया तो उस नो का रीज़न हमें नहीं पता चलता, ठीक है, येस है तो ठीक है, अगर नो कर दिया तो रीज़न तो पूछा ही नहीं गया है, तो इसमें हमें एक्यूरेट रिजल्ट्स नहीं मिलते। नेक्स्ट आता है क्रिटिकल इंसिडेंट मेथड। ये मेथड ज़्यादातर एक्सपीरियंस्ड पर्सन्स के साथ किया जाता है जो एम्प्लॉयज़ बहुत पुराने होते हैं किसी भी कंपनी में। सपोज करते हैं एक कंपनी में एक पर्सन है जो लगभग छः सात साल से काम कर रहा है या दस बीस सालों से काम कर रहा है, तो उसने कंपनी में अलग अलग सिचुएशंस देखी हैं, अलग अलग जनरेशन देखी है, तरह तरह के एम्प्लॉयज़ एंड प्रॉब्लम्स देखी हैं। तो हम उनसे मिलते हैं, उनसे पूछते हैं कि भाई आप दिमाग पर जोर डालिए और बताइए कि अपने इतने लंबे वर्किंग टाइम में, मतलब जो आपने दस बारह साल यहाँ निकाले हैं, उसमें आपको कौन-कौन से इंसिडेंट्स ऐसे हैं जो याद हैं, ठीक है, जो कंपनी के लिए अच्छे थे या कंपनी के लिए बुरे थे। फिर वो बताते हैं कि हाँ ऐसा हुआ था तो इससे कंपनी को नुकसान हुआ, या ऐसा हुआ था तो इससे बेनिफिट हुआ, इस तरह के एम्प्लॉयज़ ज़्यादा अच्छा काम करते हैं। तो मतलब वो अपनी स्टोरीज सुनाते हैं, जो कुछ उन्होंने इतने टाइम में देखा है वो सारी स्टोरीज सुनाते हैं, और उन स्टोरीज के बेसिस पर job analysis किया जाता है, क्वेश्चंस के आंसर्स ढूंढने की कोशिश की जाती है। ये बहुत पॉपुलर मेथड है, ठीक है, और इससे हमें काफ़ी अच्छा डेटा मिल जाता है जो रिलायबल भी होता है। नेक्स्ट आता है जॉब परफॉर्मेंस।
जॉब परफॉर्मेंस में क्या होगा कि जो डेटा एनालाइज करने वाला पर्सन है वो खुद ही जॉब परफॉर्म करके देखता है कि जॉब परफॉर्म करते समय क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस हो, करनी पड़ती हैं, कितने टाइम में काम कंप्लीट हो सकता है, कौन सी मशीन्स या इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है, ठीक है। मगर ये मेथड सिर्फ तभी यूज़ किया जाता है अगर कोई जॉब ज़्यादा टेक्निकल नहीं है, उसमें ज़्यादा स्किल और नॉलेज की रिक्वायरमेंट नहीं है, तभी ये मेथड यूज़ होगा। अगर बहुत टैलेंटेड या स्किल्ड और हाई प्रोफाइल जॉब है तो वहाँ पर तो डेटा एनालिसिस खुद से जॉब परफॉर्म नहीं कर पाएगा, तो वहाँ ये मेथड फेल हो जाता है। And last is technical conference method. यहाँ पर हम क्या करते हैं, कॉन्फ्रेंस रखते हैं और टेक्निकल लाइन में जो लोग एक्सपर्ट्स हैं उनको बुलाते हैं, उनके सामने प्रॉब्लम रखते हैं या उनके सामने हम जॉब प्रोफाइल रखते हैं और पूछते हैं कि भाई बताइए कि इस जॉब को एनालाइज करते समय जो हमें डेटा चाहिए वो क्या है, मतलब कितनी पर्सन की ड्यूटीज़ होती हैं, क्या पर्सन की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो सकती है, कितनी अथॉरिटी उसे देनी चाहिए, क्या एजुकेशन या क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट हमें है, किस तरह की ट्रेनिंग हमें देनी चाहिए। इस तरह के डेटा हम कलेक्ट करते हैं एक्सपर्ट लोगों से और फिर उसके बेसिस पर जॉब को एनालाइज करते हैं। तो इसी के साथ हमारा टॉपिक यही खत्म होता है। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Bye, have a good day.